आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुनील, स्वागत करता हूं आप सभी का STAR IQ परिवार में। आज का हमारा चैप्टर है सेवन और क्लास सिक्स की हम एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं। Science हमारा सब्जेक्ट चल रहा है बीते दिनों से, चैप्टर छः तक हम पढ़ चुके हैं। आज सातवां चैप्टर है Getting to Know Plants, यानी कि इस चैप्टर में आज हम जानने वाले हैं पौधों के बारे में। पौधों के अंदर जड़ें कितनी प्रकार की होती हैं, पत्तियों के भाग कितने होते हैं, फूलों के कितने भाग होते हैं, फल कहाँ बनता है, पेड़ कौन-कौन से टाइप के हो सकते हैं, यही चीज़ें बेसिक बेसिक आज हम छठी क्लास के अकॉर्डिंग इसी चैप्टर के अंदर जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि टॉपिक्स कौन से पढ़ेंगे। हम टॉपिक पढ़ेंगे आज हर्ब्स का, सब्स का, ट्रीज का एंड क्रीपर्स का, क्लाइंबर्स का, यानी कि जड़ी बूटियां। आप लोगों ने ये नाम तो खैर बहुत ही अच्छे से सुना होगा। औषधियाँ बनाने में जड़ी बूटियाँ बड़ी मददगार है। जैसे फॉर एग्जांपल गिलोय बेल का रस हम लोग पीते हैं, एक जड़ी बूटी के रूप में ही काम तो आ रही है। झाड़ियाँ, बेर एक झाड़ी के रूप में तो होता है। पेड़, पेड़ पौधे तो आप देखते ही हैं, जैसे शीशम का पेड़ हो गया, आम का पेड़ हो गया। क्रीपर्स, लताएं, बेल होती है, ठीक है। और एक होता है क्लिम्बर्स, जो किसी के सहारे, दो, ये दोनों ही बेल है एक टाइप की, लेकिन क्रीपर्स जो होती है किसी के सहारे चढ़ती नहीं है और क्लिम्बर किसी के सहारे चढ़ जाती है बेल वो, ठीक है। क्रीपर जनरली जो है साज सजावट में हम लोग यूज़ करते हैं। क्लिम्बर्स हमारी घिया तोरी टाइप की बेल होती है, ठीक है। कुछ सब्जी की बेल भी क्रीपर्स होती है जो किसी के सहारे नहीं चढ़ती, ज़मीन पे ही फैलती रहती है। हम आज इसी चैप्टर में पढ़ेंगे Stem के बारे में, तना क्या होता है, लीफ पत्ते क्या होते हैं, रूट जड़ें क्या होती है। नॉर्मली तो हमें पता है, लेकिन इनका काम क्या होता है, इनके भी कोई टाइप है क्या, वो भी जानेंगे। हम जानेंगे फोटोसिंथेसिस। हम लोग तो अपना खाना बनाते हैं, लेकिन पौधे अपना खाना कैसे बनाते हैं, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया से, तो ये भी जानेंगे। और के साथ जानेंगे हम लोग फ्लावर एंड इट्स पार्ट्स, यानी कि जो फूल होता है, फूल के भी कितने हिस्से होते हैं। हमें तो जनरली फूल की पंखुड़ियाँ ही दिखती है, लेकिन फूल के अंदर भी कोई पार्ट होते हैं, इंटरनल पार्ट होता है उसका, उसके नीचे भी कुछ आपने देखे होंगे फूल की छोटी छोटी पंखुड़ियाँ और होती है हरी हरी सी, उनको क्या कहते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम लोग इसी चैप्टर में जानने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात हम लोग हर्ब्स के बारे में करते हैं, यानी कि जड़ी बूटियों के बारे में करते हैं। आ, अगर हम लोग जाते हैं हिमाचल की साइड में, या हम जाते हैं हिमालय साइड कहिएगा आप लोग, हिमालय पर्वत साइड में, या आप लोगों ने अभी रिसेंटली रामायण देख के हटे होंगे तो जो रामायण के अंदर संजीवनी बूटी के बारे में आपने देखा होगा। तो ये जनरली पौधे ही होते हैं, ठीक है। बहुत सारे पौधे होते हैं, ग्रीन होते हैं, लगभग सारा साल हरे ही रहते हैं ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट, ठीक है। और they are usually short and may not have many branches. इनकी कोई बहुत ज़्यादा शाखाएं नहीं होती है, छोटे छोटे ही, छोटा छोटा पौधा ही मिलेगा जनरली ये, जैसे संजीवनी बूटी थी वो। तो ये जनरली औषधि बनाने के लिए ही काम आती है। आपको टेक्निकली अगर हर्ब्स की डेफिनेशन देनी तो इतना याद रखना है कि ये हरे होते हैं, कोमल तने वाले होते हैं, इनकी कोई ज़्यादातर शाखाएं नहीं होती है, इनकी ज़्यादातर ब्रांचेज नहीं होती है, वो हर्ब्स कहलाती है। और यही बात अगर सब्स की कहा जाए, झाड़ियों की कही जाए, तो इनकी बहुत सारी शाखाएं होती है। इस टाइप से झाड़ियां कह सकते हो, बेर एक टाइप का झाड़ी वाला ही पौधा कह सकते हो आप लोग, ठीक है, जिसकी ब्रांचेस निकलती जाएगी निकलती जाएगी, कोई ज़्यादा कोमल तने नहीं होते हैं, ये बढ़ते जाते हैं, ऊपर होते रहते हैं, ठीक है। Branches near to the base to stem, कुछ पौधे स्टेम के आधार पर, इनकी जो तने के आधार पर जो है विकसित होते रहते हैं। इनका तना बहुत ही, तना कठोर है लेकिन बहुत मोटा तो नहीं होता। जैसे एग्जाम्पल से आप बेर का झाड़ी वगैरह देखी हुई आपने, तो ऐसा तो है नहीं कि बहुत ही ज़्यादा सख्त हो वो, लेकिन थोड़ा सा कठोर जरूर रहता है। ऐसे ही पौधों को हम लोग क्या कहते हैं, झाड़ियों का नाम दिया करते हैं। पेड़, ट्री, ट्री के बारे में तो बताना ही क्या, ट्री तो आप अच्छे से जानते ही हैं, जिनका तना बहुत ही ज़्यादा हार्ड होता है और ये बड़े लंबे लंबे होते हैं, थिक स्टेम्स होते हैं, ब्रांचेज इनकी बहुत सारे होती है, ठीक है, और पेड़ से का ज़मीन से काफ़ी ऊंचे चले जाते हैं। तो पेड़ की तो खैर डेफिनेशन आपको याद ही रहेगी। अब इन तीनों की डेफिनेशन आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से या ऑप्शन पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे याद करेंगे। जैसे सबसे पहले मैंने हब्स बताया, तो इसके अंदर क्या कहेंगे आप लोग, not have any many branches कह सकते हैं आप लोग, मतलब उसकी कोई शाखा हो ही ना। अच्छा, सब्स के बारे में बात करें, शाखा तो हो लेकिन इसका स्टेम जो होता है वो हार्ड होता है, लेकिन उतना ज़्यादा भी हार्ड नहीं होता है जितना होना चाहिए। और तीसरा ट्री है, इसका स्टेम तना जो होता है बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, ज़मीन से बहुत ऊपर होते हैं, लंबे होते हैं ये, ठीक है। अब अगली बात है क्रिपर्स। ये बेल इस टाइप की बेल, ये वाली बेल कौन सी है, can not stand upright but spread on the ground. ये जो है खड़ी नहीं रह सकती है, किसी के सहारा इन, मतलब ये किसी के नहीं ले सकती है, लेकिन ज़मीन के ऊपर फैलती रहती है, उन्हीं को ही हम क्रिपर्स कहते हैं। लेकिन क्लिम्बर्स क्या होता है, ये भी फैलती ही है लेकिन किसी का सहारा लेके खड़ी हो जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल आप लोग ये सब्जी की बेल वगैरह देखते होंगे, ठीक है, इस टाइप के जो ये घी वगैरह की बेल आपने देखी होगी, लकड़ी वगैरह पे हम लोग चढ़ा देते हैं या किसी पेड़ वगैरह पे, तो इस टाइप के छल्ले से बना बना के जो है किसी के सहारे लग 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 के जो है खड़ी रहती रहती है, ठीक है। तो ये क्रीपर्स आप लोग इस क्लिम्बर्स के अंदर ये डिफरेंस याद रख लीजिएगा। अच्छा, अब क्या है कि स्टेम के बारे में अगर हम बात करें तो स्टेम पानी की ऊपर की ओर बढ़ने में मदद करता है। तना क्या होता है, इस टाइप का तना, तना बेसिकली क्या करता है, जड़ से जो भी पानी होता है ज़मीन में हम लोग पानी डालते हैं, उसको यूं कहिएगा आप लोग ऊपर लेके जाने का काम करेगा, पत्तों तक लेके जाने का काम करेगा। ये तने का ही काम होता है, एक पाइप है मान लीजिएगा जो स्टेम होता है। The water and minerals go to leaves and other plant parts attached to the stem. जो भी हमारा मिनरल्स खनिज पदार्थ है, जैसे फॉर एग्जांपल हमने पौधे की जड़ में खाद डाली है, यूरिया खाद डाली है, जो भी खाद डाली है, ठीक है, उसी खाद को, मिनरल्स को और प्रकार के खनिज तत्वों को ज़मीन से पत्तों तक पहुंचाने का काम स्टेम करेगा। पानी हम डालते हैं तो पत्तों तक पहुंचाने का काम भी स्टेम ही करता है, तना ही करता है। और पत्ते की बात की जाए, the part of leaf by which is attach to stem is called as a pet, petiole. जो ये वाला हिस्सा होता है ना जिससे तने से ये पत्ता लगा होता है, इसको हम लोग पेटियोल का नाम देते हैं। ये चीज़ें आपको याद रखनी है, ये आपको सीधा सीधा एग्जाम में क्वेश्चन मिल सकता है, तो इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा इसे।
अच्छा, और जो पत्ते का ये जो चौड़े वाला भाग होता है बाहर वाला, इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग लैमिना कहते हैं। तो ये आप दोनों तीनों चीज़ें याद कर लीजिएगा। इस वाले हिस्से को हम लोग क्या कहेंगे, पेटियोल कहेंगे। जो ये भाग बाहर वाला भाग होता है इस टाइप वाला, इसको हम लोग लैमिना कहेंगे। आगे वाला भाग जो है इसको हम लोग टिप के नाम देते हैं। अच्छा, पत्ते की बिल्कुल बीचों बीच वाली ये डंडी सी होती है ना, इसको हम लोग मिड रिब के नाम से जानते हैं, मिड रिब, ठीक है। और जो बिल्कुल बाहर का किनारा होता है इसको हम मार्जिन के नाम से जानते हैं। अच्छा, एक पत्ते के अंदर आपने इस टाइप के डिजाइन भी देखे होंगे अलग अलग टाइप से, ठीक है, इनको हम लोग वेन के नाम से पुकारते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है, आपको इसको अच्छे से याद कर लेनी है, पूछ लिया जाता है। ये पैटियोल तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये बीच वाला भाग जिसको हम लोग क्या कहते हैं, मिडरिब के नाम से जानते हैं। आपने अक्सर ऐसे पत्ते देखे होंगे सांगवान वगैरह के या और टाइप के भी पत्ते देखे होंगे आपने, ठीक है। अच्छा, the design made by veins is leaf is called as leaf venation, ठीक है। अब जो पत्तों के अंदर ये वेनिस वाले डिजाइन बनते हैं ना, इसको हम लोग ये अलग अलग टाइप के लीफ वेनिएशन का नाम से पुकारते हैं। अलग अलग टाइप के पत्ते होते हैं, कोई वर्टिकल्स होता है, कोई चौड़ा होता है, जैसे पान का पत्ता कुछ इस टाइप का होता है हमारा, ठीक है। अच्छा, if the design is net like, तो अगर नेट के टाइप का डिज़ाइन होता है दोनों साइड से, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, रेटिकुलेट के नाम से पुकारते हैं। अब देखो आप लोग डिज़ाइन भी कई टाइप के होते हैं, जैसे एक तो ये वर्टिकल डिज़ाइन हो तो इसको पैरेलल वेनिएशन के नाम, वेनेशन का नाम से जानते हैं, और ये रेटिकुलेटेड होता है। जवार आपने देखी होगी, जवार जो होता है उसमें पैरेलल ही होता है, इस तरीके से लंबे लंबे जो है वेन्स होते हैं। लेकिन और पत्ते हैं हमारे जनरली, जैसे नींबू का पत्ता देख लिया हमने या कोई और पौधे का फल का पत्ता देखा तो उसके अंदर इसी टाइप का होता है, इसको रेटिकुलेटेड के नाम से पुकारते हैं हम लोग, ठीक है। तो रेटिकुलेटेड होता है ये वाला और ये होता है पैरेलल, ठीक है जी। उसके बाद में क्या है, water comes from, water comes out of leaves in form of vapour by process of transpiration. अब क्या होता है कि ये पत्ते जो होते हैं ये वाष्पो उत्सर्जन का काम करते हैं। कैसे काम करते हैं, इन पत्तियों के अंदर जो है थोड़ा थोड़ा पानी रहता है, उस पानी को जो है हवाएं आती है और हवा क्या करती है, चुरा के ले जाती है। आप लोगों ने सुना होगा ना कि जितने ज़्यादा पेड़ लगाएंगे उतनी ज़्यादा बारिश होएगी। तो वही है आपका कि पेड़ लगाने से बारिश कैसे होगी कि पत्तों के अंदर थोड़ा बहुत पानी के वेपर्स होते हैं, उनको हवा द्वारा चुरा लिया जाता है। इसी को हम लोग हिंदी में वाष्पो उत्सर्जन कहते हैं या इंग्लिश में ट्रांसपिरेशन के नाम से पुकारते हैं हम लोग। Plant release a lot of water into the air through this process. और जो पौधे होते हैं वो इस तरीके से बहुत सारा पानी जो है वो हवा के अंदर रिलीज करते हैं इसी ट्रांसपिरेशन प्रोसेस के द्वारा। तो ये भी आपको याद रखनी है। अगला कंसेप्ट है हमारा फोटोसिंथेसिस का। अब देखो फोटोसिंथेसिस का मतलब है कि प्रकाश संश्लेषण, यानी कि सूरज के प्रकाश से पौधे जो है अपना भोजन बनाते हैं, उसी को ही हम प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। इनमें मदद करता है पत्ते। पत्तों को पौधों का किचन कहा जाता है, यूं कहिएगा आप लोग। ये कैसे काम करते हैं, ये बेसिकली पानी लेते हैं और के साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, और कार्बन डाइऑक्साइड और पानी से क्या करते हैं, अपना भोजन बनाते हैं और हमें आउटपुट में ऑक्सीजन छोड़ देते हैं, जो कि हमारे लिए बहुत ज़रूरी होती है।
जो खाना बनता है इनका, ये पौधे के अलग-अलग भाग में स्टोर हो जाता है फिर, ठीक है। और उसी भाग को जहाँ पे अपना ये खाना स्टोर करते हैं, यूँ कहिएगा, वही भाग हमारा फिर खाने योग्य या फल के रूप में आगे जाके जो है वो तैयार हो जाता है। अलग-अलग भाग में ही स्टोर होता है ये, और ये ट्रांसपिरेशन की प्रोसेस जो है वो चलती रहती है पत्तों के अंदर। अब अगला कंसेप्ट इसमें रूट के बारे में है, यानी कि जड़ों के बारे में है। अब देखो जड़ क्या होती है। जड़ का सबसे मेन काम होता है कि हमारे जो मिट्टी है, मिट्टी के अंदर जितने भी आपका कण होते हैं, जो आपके ये कहिएगा मिनरल्स है या पानी है या और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, वो बाकी भाग तक पहुंचा देने का काम तो Stem करता है, लेके जाता है। लेकिन ये ग्रहण कौन करती है? ग्रहण करती है जड़ें। अब जड़ें ही ग्रहण करेगी मिनरल, जड़ें ही ग्रहण करेगी पानी, ये सारा कुछ काम। दूसरा इंपॉर्टेंट काम है कि मिट्टी के अंदर जो है पौधे को सही तरीके से मजबूती से पकड़ बनाए रखने का काम भी इसी का ही है। अब जड़ मजबूत नहीं होगी, कहते हैं ना इसकी जड़ ही मजबूत नहीं है, तो जड़ मजबूत नहीं होगी तो पौधा तो खड़ा रह ही कैसे सकता है। तेज हवा आंधी वगैरह से बचाने का भी काम करता है ये। और जड़ें, पत्तियां, तने, इससे अलग अलग किस्म की ही होती है अलग अलग पौधों की। अब जड़ें देखो दो होती है, एक होती है मेन रूट, इस जो मेन जड़ होती है उसको हम टैप रूट के नाम से पुकारते हैं, जो बड़ी होती है, और जो छोटी होती है उसको हम लोग लेटरल के नाम से पुकारते हैं। जैसे आप इस फोटो में देखिएगा, कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनके अंदर एक ही होती है मेन जड़ और उसके अंदर थोड़े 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 जो है पार्ट्स निकले होते हैं, इसको हम टैप के नाम से जानते हैं। लेकिन जो ये फिब्रस रूट होती है, इसके अंदर क्या होता है, हर एक ही अलग अलग निकले हुए हैं। जवार वगैरह के ऐसे ही कुछ रहते हैं, आप देखे होंगे। और ये जो नॉर्मल हमारे पेड़ होते हैं उनके जनरली शीशम वगैरह का पेड़ है या कोई और बड़ा पेड़ है, उनके अंदर टैप रूट्स ही होती है जनरली, ठीक है। ये आप और पौधे देख लीजिएगा, कई ऐसे घास फूस के भी आपने देखा, घास को भी देखा होगा आपने, इसी तरीके से उनके अंदर जड़ें होती है। अच्छा, उसके बाद में क्या है कि इन जड़ों को हम लोग खाते भी हैं। कैसे जी? एग्जाम्पल से आप लोग गाजर और आ, मूली का एग्जाम्पल लीजिएगा, ये जड़ वाले हैं। मैं आपको यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बता के चलता हूँ। एक आपसे एग्जाम में पूछते हैं कि जड़ वाले और तने वाले पौधे बताइएगा। देखो जो भी जिसकी भी आ, अंदर जो है जड़ बिल्कुल सीधी सीधी वर्टिकल जाएगी वो जड़ वाला होगा, और जिसकी जड़ जमीन में फैल जाएगी वो तने वाला पौधा होगा। जैसे आलू है, आलू एक तने वाला याद रखिएगा, आलू फैल जाता है। लेकिन गाजर है, मूली है, बिल्कुल सीधे जाते हैं वर्टिकल, ये जड़ वाले हैं, ठीक है। ये अदरक टाइप का, ये आपका क्या कहते हैं अरबी टाइप की, ठीक है, जिसको हम टेपियोका के नाम से जानते हैं। स्वीट पोटैटो हमारी ये, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, शकरकंद बोलते हैं हिंदी के अंदर। हमारे ये सलजम होता है, ये भी जड़ वाला है, ठीक है। तो इनको आप याद रखिएगा, ये अलग-अलग प्रकार के भोजन होते हैं जिनको हम लोग अपने खाने के रूप में जो है यूज़ किया करते हैं। फ्लावर्स एंड पार्ट्स के बारे में बात की जाए तो जो फूल होता है उसके अलग-अलग पार्ट्स की बात की जाए तो देखिएगा ये फूल है, अब फूल का जो बाहर वाला ये पार्ट है इसको तो हम लोग पंखुड़ी के नाम से जानते हैं, ये वाला तो ठीक है, इसको हम लोग पेटल्स के नाम से जानते हैं, पंखुड़ी होगी। अच्छा, इसके जो नीचे वाला ये वाला हिस्सा है ना, इसको हम लोग बोलते हैं सेपल्स के नाम से जानते हैं, ठीक है। यही चीज़ें लिख रखी है इसके अंदर। The prominent part of open flowers is petal, जो खुला फूल होता है उसी को हम पंखुड़ी के नाम से जानते हैं। और एक कली का प्रमुख भाग स्ट्रैप जैसे छोटे पत्तों से बना होता है, उसे हम लोग सेपल्स के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो आप ये देख पा रहे होंगे ये खुला भाग है, इसको ही हम लोग पंखुड़ी कहेंगे। जो बिल्कुल छोटा छोटा नीचे वाला पत्ती के टाइप से बना है उसको हम लोग सेपल्स के नाम से पुकारेंगे। और हमें दूसरे हिस्सों में देखने के लिए सेपल्स और पंखुड़ियों को हटाना होता है। अगर हमें इन पंखुड़ियों को हटा देंगे तो इसके अंदर के बाकी के हिस्से निकलेंगे, ठीक है। अब ये बाकी के हिस्से कौन कौन से हैं, तो इसके अंदर दो पार्ट्स होते हैं, एक तो एक Anther होता है, एक Filament के नाम से पुकारते हैं हम लोग, ठीक है। और इनर पार्ट्स को हम लोग जो है Stamen और Pistil के नाम से भी पुकारते हैं, ठीक है। अब ये आ, ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला, इसको हम Pistil कहेंगे, और ये वाली जो हिस्से हैं इनको हम लोग Stamen कहेंगे। नीचे वाला हिस्सा जो है ना इसका बिल्कुल जो यहाँ से शुरू हो रहा है उसको हम Pistil कह रहे हैं, ऊपर जो अलग अलग हो रहे हैं इसको हम लोग स्टेमन्स के नाम से पुकार रहे हैं। ऊपर जो है यहाँ पे इसको हम लोग Anther कहेंगे, और ये वाली जो डंडियाँ हैं एक एक डंडियाँ, इसको हम Filament कहते हैं, ठीक है। The part of pistils भी अलग अलग टाइप के, एक Stigma होता है, एक Style होता है, एक Ovary होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन जरूर बनते हैं। ये जो हमारा Stigma होता है यहाँ पे परागकण आके गिरते हैं, ठीक है, उनमें फिर एक जो परागकण आता है वो Style के अंदर आता है, फिर Ovary के अंदर आता है, और यही फिर बाद में फल तैयार हो जाता है। इनको हम खैर आगे जाके पढ़ेंगे प्लांट Morphology आगे की क्लासों में। यही हमारा फल होता है। अच्छा, इस तरीके से कोई फल बनता है उसको हम ट्रू फ्रूट कहते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो बिना ऐसे ही प्रोसेस के बन जाते हैं उसको हम लोग फॉल्स फ्रूट कहते हैं, जैसे एग्जांपल से एप्पल वगैरह होता है, ठीक है। अच्छा, अगला जो हमारा पार्ट है इसमें Ovaries है। It is the lower most and slowen part of pistil, जो सबसे नीचे का भाग होता है उसी को Ovary कहते हैं हम लोग। ओवल्स, ओवल्स क्या होता है? Bead like structure inside the ovary, ठीक है। जो बीड लाइक स्ट्रक्चर होता है इस टाइप से अंदर अंदर जो है से गोलियां सी टाइप की होती है छोटा छोटा, जहां पे जो है एक्चुअल में फ्रूट की फॉर्मेशन होती है, उसी को ही हम ओवल्स का नाम दिया करते हैं। इसी के साथ ये चैप्टर समाप्त होता है। आशा करता हूँ आपको चीज़ें समझ आई होंगी। धन्यवाद।